नमस्कार दोस्तों, सरल तकनीकी केंद्र यानी कि इजी टेक सेंटर पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि हमारे गांव शहर के रास्तों या सड़कों को गूगल मानचित्र पर प्रविष्ट कैसे करें। तो वीडियो के साथ बने रहिएगा। चलिए मैं वीडियो को प्रारंभ करता हूं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको Google maps की ऐप को ओपन कर लेना है और यहाँ पर हमारी मैप्स ऐप का कुछ इंटरफेस इस प्रकार का होगा। अब यहाँ पर आपको जो है प्लस वाला आइकन दिख रहा है और नीचे लिखा है कंट्रीब्यूशन, हमें इस पर क्लिक करना है और यहाँ से एडिट मैप, इस पर हमें क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को बता दूं कि हम Google maps पर यदि किसी चीज़ को ऐड करें और वो ऐड हो जाएगी, इसकी कोई 100% गारंटी नहीं है, क्योंकि हम किसी चीज़ को ऐड करने के लिए या उसमें करेक्शन करने के लिए सिर्फ गूगल के पास एक फीडबैक सेंड कर सकते हैं। और वहीं आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, यह है सेंड फीडबैक, और यहाँ पर आप लोग किसी रोड को फिक्स या फिर ऐड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ ऐड और फिक्स अ रोड। किसी रोड में आप जो भी एडिशन करना चाहते हैं वो आप यहाँ से कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर जो है पहला वाला ऑप्शन है मिसिंग रोड, इस पर क्लिक करता हूँ, क्योंकि हमें एक मिसिंग रोड को ऐड करना है। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ और ये देखिए हमारे सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा। अब हमें यहाँ पर जूम इन या फिर जूम आउट करके हमें जो भी रास्ता ऐड करना है उस रास्ते को यहाँ पर लोकेट कर लेना है। तो ये देखिए, जैसे कि मुझे इस वाले रास्ते को ऐड करना है जो हमारे गांव से हमारे करीबी गांव फरड़ की ओर जाता है।
तो इसके लिए सबसे पहले हमें रोड के स्टार्टिंग पॉइंट यानी कि जहां से रास्ता शुरू होता है वहां पर जूम इन कर लेना है। और इसके बाद यहां पर आप लोग ये देख सकते हैं एड फर्स्ट रोड, इस पर हमें क्लिक करना है। तो हमारे सामने एक ये पॉइंट ओपन हो जाएगा। अब जहां से रोड की शुरुआत होती है वहां पर हमें इस पॉइंट को ले जाना है। तो फ्रेंड्स, इस पॉइंट को ले जाने के लिए हमें मैप को दाएं बाएं या फिर ऊपर नीचे खींचना है। और ये आप देख सकते हैं यहाँ से मेरा रोड स्टार्ट होता है। तो मैं यहाँ पर इस पॉइंट को ले जाकर यह है प्लस वाला आइकन, इस पर क्लिक करता हूँ। फ्रेंड्स, जैसे ही आप प्लस वाले आइकन पर क्लिक करोगे तो आपका जो पॉइंट है ये आपकी मैप की लेयर के ऊपर चिपक जाएगा। अब हम दोबारा मैप को यदि ऊपर नीचे खिसकाते हैं तो अब आप लोग ये देख सकते हैं ये एक लाइन ड्रॉ होती है। हम जिस भी दिशा में मैप को खिसकाते हैं उस दिशा में एक लाइन बनती जाती है। तो फ्रेंड्स, इसी प्रकार हमें ये छोटी छोटी लाइन बनाकर हमारे मैप को ड्रॉ कर लेना है। ये देखिए, जैसे ही मैं और आगे बढ़ाता हूँ मैप को और इतनी सी लाइन बनाकर फिर ये प्लस वाली बटन को दबाकर मैं इस लाइन को कंप्लीट कर देता हूँ। तो ये देखिए हमारा एक पॉइंट डल जाता है। फ्रेंड्स, जिस भी दिशा में आपका रास्ता जाता है उस दिशा में आपको इस लाइन को ले जाना है और प्लस बटन दबाते जाना है। अब फ्रेंड्स ये देखिए, यदि आपके द्वारा ये लाइन गलती से किसी गलत दिशा में ड्रॉ हो गई है तो इसके लिए सिंपली आपको जो है प्लस के साइड में माइनस वाला आइकन है इस पर हमें क्लिक करना है। तो ये देखिए हमने जो पहले पॉइंट ऐड किया था वो अंडू हो जाता है।
तो इसी प्रकार हम माइनस के बटन को यदि दबाते रहते हैं तो हमारे रोड को हम अंडू करते जाते हैं, यानी कि और पीछे चले जाते हैं जहां से हमने रोड को ड्रॉ करना शुरू किया था। फ्रेंड्स, यदि आपका रोड बिल्कुल सीधा है और काफी ऊपरी व्यू से आप इसे देख सकते हैं तो आप सिंपली यहाँ पर जूम आउट भी कर सकते हैं, जिससे आपको एक अच्छा व्यू मिल जाए और एक लंबी रेंज तक के लिए आप इसे ड्रॉ कर सकें। इससे हमें काफी टाइम की बचत होगी। और फ्रेंड्स, यहाँ पर आपके रोड में कहीं पर मोड़ दिखे तो सिंपली वहां पर आपको ऐसे दोनों फिंगर से जूम इन कर लेना है और then again आपके सामने वो एरिया यहाँ पर बड़ा हो जाएगा और वहां पर बड़ी आसानी से आप इसी प्रकार छोटी छोटी लाइन ड्रॉ करके उस मोड़ को यहाँ पर बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये देखिए मैंने एक एक पॉइंट को यहाँ पर ड्रॉ करके मेरे मैप को यहाँ पर कंप्लीट कर लिया है और ये रहा मेरा लास्ट पॉइंट, इसे भी मैं यहाँ पर ऐड कर देता हूँ। और फ्रेंड्स, ये देखिए मेरा रोड अब यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। मैं आप लोगों को इसे जूम आउट करके दिखाता हूँ कि इसका प्रीव्यू कैसा है। तो फ्रेंड्स, ये देखिए मेरा रोड कुछ इस प्रकार से ड्रॉ हुआ है, इसमें कई सारे पॉइंट्स ऐड किए हैं मैंने। तो फ्रेंड्स, अब आपके सामने जो ये नीला सही के निशान वाला बटन है इसको आपको दबा देना है। तो यहाँ पर आप लोग ये देख सकते हैं, अब आपके सामने जो आपने रोड ड्रॉ किया है वो आपको दिखाएगा। और ये देखिए हम नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं और अब यहाँ पर हमें हमारे रोड का नाम डाल देना है। तो ये देखिए मैं इस रोड का नाम लिख लेता हूँ, नांदनी टू फरड़। और फ्रेंड्स, यदि आप लोग भी इस तरह से ग्लाइड टाइपिंग करना सीखना चाहते हैं तो आई बटन पर दिए गए वीडियो को देखकर आप इस प्रकार की टाइपिंग सीख सकते हैं। अब हमारे सामने कोने पर जो है सेंड वाला बटन है इस पर हमें क्लिक कर देना है। तो ये देखिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी फीडबैक यहाँ पर सेंड हो चुकी है और इसके लिए मुझे 15 पॉइंट्स मिले हैं। यदि हमारी जानकारी गूगल को सही लगती है तो वो हमारे एडिशन को अप्रूव कर देगा और 48 घंटों के भीतर हमारा एडिट google map पर लाइव हो जाएगा और इसकी जानकारी गूगल हमें मेल के द्वारा देगा कि हमारा एडिशन अप्रूव हुआ है या नहीं। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार आप google map पर अपने गांव शहर के रास्तों को जोड़ सकते हैं। तो वीडियो आप लोगों को कैसी लगी नीचे कमेंट करके बताएं।